नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online and offline Gyan में। देखो भाई, आप जानते हैं कल इस नोटिस पे मैं प्रॉपर तरीके से आप लोगों को क्लैरिटी दे चुका हूँ। एक एक चीज़ मैंने आप लोगों को बता दी थी। मैं आप लोगों के लिए अपने गौरव जंक्शन यूट्यूब चैनल पर लाइव भी आया था, उसका लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। बहुत सारे बच्चों के मन में डाउट आया कि सर हमारे ये ये क्वेश्चंस हैं, हमें क्लियर कर दो। तो वो क्लैरिटी के लिए आपके लिए मैं वीडियो लेकर आया हूँ और मैंने आपसे वादा किया हुआ है कि AITT से रिलेटेड जितने भी डाउट्स हैं वो आपके मैं क्लियर कर दूंगा। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं जो अभी आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा, तो बने रहिए। लेकिन सबसे पहले जिन बच्चों के मन में डाउट था कि ये ऑफिशियल नोटिस है या नहीं है, उनका मैं मुंह बंद कर दूं पहले, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं, पता नहीं वो कहाँ से आते हैं, दूसरे चैनल से आते हैं या फिर कौन है वो मुझे समझ नहीं आता। ऑफिशियल साइट चेक किए बिना यहाँ पर कमेंट करने लग जाते हैं। तो सबसे पहले मैं ऑफिशियल साइट आपको दिखा देता हूँ कि schedule publish for dated 2021 7 5, यानी 5/7/2021 को जो है इन्होंने शेड्यूल जारी जो है स्टार्ट कर दिया है कि इसी डेट से जो है ये चीज़ें स्टार्ट हो जाएगी। उसके बाद कल आप लोगों के लिए, यानी एक दिन पहले आप लोगों के लिए एक एसओपी इन्होंने जनरेट की थी जो 108, 109 और 110 वाले बच्चों के लिए थी। तो आपको बता दूं जो 108 वाले बच्चे हैं, 109 वाले बच्चे हैं और 110 वाले बच्चे हैं, इनका एग्ज़ाम जो है 111 में ही पूरी पॉसिबिलिटी है कि होगा, जो बैक वाले हैं। पहली बात इनकी हो गई। अब जो जो मेन चीज़ मैं बता रहा हूँ आपको वो सुनिए आप। सबसे पहले अपने इस्टेब्लिशमेंट को कांटेक्ट कीजिए, उनको बोलिए कि आप लोगों के पास 19 दिन है, आपका डेटा वो यहाँ पर जो है अपडेट करेंगे, क्योंकि अगर आपका डेटा नहीं हुआ तो कोई काम यहाँ पर नहीं हो सकता। डिपार्टमेंट को बोलिए कि आपका कॉन्ट्रैक्ट भी जनरेट करेगा, अगर आपका कॉन्ट्रैक्ट जनरेट नहीं हुआ तो आपको सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा, आपको बहुत बड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ जाएगा। तो डिपार्टमेंट से बोलो कि आपका कॉन्ट्रैक्ट जनरेट करेंगे, फिर आपका कॉन्ट्रैक्ट जो है या तो आप एक्सेप्ट कर लेंगे या वो भी अपनी साइड से कर सकते हैं। तो आपका जो है कॉन्ट्रैक्ट आपको जो नया वाला पोर्टल है, नए वाले में तो आपको दिख ही जाएगा कि कॉन्ट्रैक्ट कहाँ पे जनरेट होता है, और जो पुराने वाला पोर्टल है, पुराने वाले पोर्टल से आप फुल्ली अवेयर होंगे। तो यहाँ पर जो है और इनका जो है ऑनलाइन एग्ज़ाम रजिस्ट्रेशन 24 तारीख से स्टार्ट हो रहा है। 24 तारीख को आप लोगों को, यानी 24/7/2021 से 10/8/2021 के बीच में आप लोगों को पता चल जाएगा कि आप 111 में एग्ज़ाम दे पाएंगे या नहीं दे पाएंगे, क्योंकि इस टाइम पर एक शेड्यूल जारी होगा कि जिन्होंने इस इस टाइम से पहले अप्रेंटिसशिप कर रखी है वो वो बच्चे इसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो 24 तारीख तक आपको वेट करना पड़ेगा। 24 तारीख ये जो है इन्होंने स्टार्टिंग दिया है और 10/8/2021 इन्होंने एंड दिया है। तो यहाँ पर ये जो है 18 दिन का समय इनको दिया हुआ है। अभी 18 दिन में 25 को निकाले, 26 को निकाले, 27 को निकाले ऑनलाइन एग्जाम रजिस्ट्रेशन, वो जो है इनकी मर्जी है, लेकिन वो 18 दिन के अंदर अंदर ही करेंगे। बाकी इसके लिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हम आप लोगों को पता ही है किस तरीके से AITT की इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, तो आपको जो है यहाँ पर ये इन्फॉर्मेशन सही तरीके से मैं प्रोवाइड कर दूंगा।
इसके बाद सीबीटी एग्ज़ाम सेंटर मैपिंग जो है आपका कोई काम नहीं है, ये जो सीबीटी एग्ज़ाम एजेंसी होती है वो करेगी, आपको इसकी कोई जो है देखने की ज़रूरत नहीं है। हॉल टिकट डाउनलोड ये आपका काम है। हॉल टिकट अगर आप नहीं डाउनलोड कर पाते आपका जो इस्टेब्लिशमेंट यहाँ पे आपको करके देगा, वरना आप कर सकते हैं। और अगर इस्टेब्लिशमेंट भी नहीं कर पाता तो RDAT आपके इसमें फुल्ली मदद करता है। ये एडमिट कार्ड जो है आप लोगों के तेईस आठ दो हज़ार इक्कीस से तीन नौ दो हज़ार इक्कीस के बीच में आना स्टार्ट हो जाएंगे। बारह दिन का समय दिया है। ऑनलाइन एग्ज़ाम जो है आप लोगों के स्टार्ट होंगे चार नौ दो हज़ार इक्कीस से आठ नौ दो हज़ार इक्कीस के बीच में। ये भी सीबीटी एग्ज़ाम एजेंसी करवाएगी, आपका कोई यहाँ पर मतलब नहीं है। अब बात मैं करता हूँ, ये जो नोटिस है ये सिर्फ 111 वालों के लिए, और 108, 109, 100 जो 10 वाले हैं जिन जो फेल हो गए उनका भी एग्ज़ाम इसी में पूरी पॉसिबिलिटी है, इसी में ही आप लोगों का एग्ज़ाम होगा। क्योंकि आप जानते हैं इस नोटिस के एक दिन पहले एक नोटिस आया था, एक एसओपी आई थी जिसमें आपको अपनी प्रोफाइल चेक करने के लिए बोला था। अब बात करते हैं कि आप लोगों का 110 बी का एग्ज़ाम कब होगा। बहुत बच्चे बोल रहे हैं कि सर 111 की अपडेट दे दी, 110 की नहीं दी। 110 की अपडेट ना पहली डिपार्टमेंट ये ऐसी दे चुका है, पहली दे चुका है, लेकिन कोविड की वजह से उसे रद्द करना पड़ा। तो आपको बता दूं कि यहाँ पर आपके एग्ज़ाम अगस्त में पूरी पॉसिबिलिटी है कि अगस्त के बीच में या एंड में आप लोगों के एग्ज़ाम हो जाएं, जो खबर मेरे पास आ रही है। बाकी हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं। एक और मैं आरटीआई डाल रहा हूँ, आज रात में ही डाल दूंगा, जिससे कि आप लोगों को क्लैरिटी सारी मिल जाएगी। और बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर जी स्टडी मटेरियल जो आपने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है वो काम आएगा AITT exam के लिए। भाई देखो, जो फेल बच्चे हैं वो पास हो जाएंगे और जो एग्ज़ाम न्यूली देने वाले हैं वो बच्चे भी पास हो जाएंगे। तो हमारा स्टडी मटेरियल जो है AITT का हमने 199 से घटाकर निन्यानवे रुपये उसका प्राइस कर दिया है, सीधा 50% डिस्काउंट कर दिया है। डिस्क्रिप्शन चेक करना, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। और अगर पेमेंट करने में कोई दिक्कत आती है, नंबर दे रखा है, नंबर पे गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम भी कर सकते हैं। अब एक चीज़ और बता दूं कि अभी रिसेंटली ना यहाँ पर क्या हुआ है कि आईटीआई वाले बच्चों की तीन रेलवे विभाग की जो मेरिट लिस्ट है वो आ गई है। कपूरथला की आ गई, ठीक है। उसके बाद आप लोगों की जो लोकोमोटिव था, डीजल लोकोमोटिव, उसकी आ गई। और एक और विभाग है जिस पर मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आऊँगा, आज ही उसका नोटिस आया है, तो उसकी भी जो है अप्रेंटिसशिप का जो मेरिट लिस्ट है वो आ गई है। इसके अलावा एक आईटीआई लिमिटेड में, आईटीआई लिमिटेड में आईटीआई वाले बच्चों के लिए नौकरी आ गई है। उसके बाद यूपीएल में आईटीआई वाले बच्चों के लिए कॉन्ट्रैक्ट बेसिस की नौकरी आ गई है। उसके बाद जो हमारा रक्षा बल है उसमें भी आईटीआई वाले बच्चों के लिए नौकरी आई है, लेकिन पोस्ट बहुत कम है। जैसे मुझे टाइम मिलता है मैं उस पर आपके लिए वीडियो बनाऊंगा। और जो विजय स्टील है, विजय स्टील में आईटीआई वाले बच्चों के लिए अप्रेंटिस आ रखी है। और एक और विभाग हमारा है एनसीएल, एनसीएल की डेट जो है 9 तारीख है, 9 तारीख तक आप उसका फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो ये सारी क्लैरिटी भी आप लोगों को मैंने अच्छे तरीके से दे दी है। और जो बच्चे अप्रेंटिसशिप पोर्टल पे अभी रजिस्ट्रेशन नहीं कर पाए हैं वो रुक जाइए, मैं वीडियो लेकर आ रहा हूँ, ठीक है। मैं ही आप लोगों का रजिस्ट्रेशन करवा भी दूंगा, चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तो वो आप जो है थोड़ा रुक जाइए। और जिन बच्चों का अभी जो है सर्टिफिकेट मार्कशीट आ गई है वो IGCAR की जो वैकेंसी आ रखी है, IGCAR जिसकी 31 जुलाई लास्ट डेट है, उसका भी फॉर्म आप लोग फिल कर लो, क्योंकि IGCAR की वैकेंसी बहुत अच्छी है। अगर आप उसमें सिलेक्ट होते हैं तो समझो कि आपका करियर सेट हो जाएगा। और यहाँ पर उसके लिए लेकिन आपके टेंथ क्लास में सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। अगर सिक्सटी परसेंट मार्क्स नहीं है तो आप उसका फॉर्म नहीं फिल कर सकते हैं। आई होप कि सारे डाउट्स मैंने क्लियर कर दिए होंगे। अगर अभी भी इस नोटिस को लेकर आप लोगों के माइंड में डाउट है तो आप लोग मुझे बताइए। 24 तारीख तक का वेट कर लीजिए, मैं आपको बोल रहा हूँ 24 से 10 आठ के बीच में आपको पता चल जाएगा कि आप इस 111 के एग्ज़ाम में बैठेंगे या नहीं बैठेंगे। थोड़ा सा आप लोग पेशेंस रख लो बस, लेकिन डिपार्टमेंट से अपने बोल दो कि भैया हमारा कॉन्टैक्ट जनरेट कर दो और हमारे जो मार्क्स हैं प्रैक्टिकल के, इंजीनियरिंग के और सेशनल के, वो अपडेट कर दो ताकि हम जो है आगे यहाँ पर अपना जो भी एग्ज़ाम है वो दे सके। इसके अलावा अगर आपके माइंड में AITT से रिलेटेड कोई भी डाउट है कमेंट बॉक्स में मेंशन करो। मैंने कल भी आप लोगों के कुछ सवालों के जवाब कमेंट बॉक्स में दिए थे। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आप लोगों को मैं और भी जवाब दे सकूं। बाकी keep it touch, stay tune, channel को सब्सक्राइब करके रखो, बेल आइकन दबा के रखो ताकि आने वाले नोटिस आपको टाइमली मिलती रहे। धन्यवाद।